तो पहले लाइक और सब्सक्राइब करें आज हम बात करेंगे कि जो टोपाज मसीन पर हमने प्रोग्राम में डाला है पार्ट वन उसका स्टेप्स वन किसी को कन्फुजन हो रहा है बहुत सारे कमेंट्स भी आया हुआ है कि सर उसमें पीसीवी को कैसे रिजेस्ट करना है जैस सब्सक्राइब करते हैं तो उसमें हमें दो चीजे की जवरत होती है एक तो हमें चाहिए एक्स मूमेंट और एक चाहिए हमें वाई और तीसरा चाहिए जैट इससे हम कन्वेयर बेल्ट को सेट करेंगे आना इसा और यह होता है हमारे एक्स डार्ण में और एक वाई डार कुस्येट है कुज थे ग्ट वसक्राइब सब और एक बर्मियर लेंगे जिसको परभ़कित करेंगे और मसीन प्रक्राइब बिल्कुल500 म करेंगे और म में ते देख लेंगे से लगा रहे हमारी जो पीशिवी टेबल होता है कोई पीशिवी जी से लंबा वाइव मैं अगर इस पीसीवी की बाद करूं अगर मेरा कन्वेयर बेल्ट इस तरह से है तो मैं इस तरह से तो नहीं लगाना चाहूंगा ना क्योंकि इदर तो प्लेन और इधर एकुरेशी नही यह तुच तरह से मेजरेमेंट करेंगे मेजर्मेंट करने के बात बर्नियर लेंगे अगर मेरा बड़ा PCV तो बड़ा PCV लेंगे मैं इसको छोड़ देता हूँ इसमें ज्यादा दो इस है तो हम एक्साभ और कर लेंगे इसमें आप यह कितना रहा है 94.23 तो हम यहां पर लिख लेंगे कि एक्स इसकल टू है 94.24 है ना तो आप इसको वेरियंस में हलका साथ टॉलरेंस देखे चलेंगे यह हो जाएगा 9.3 या 35 आपको लेना पड़ेगा क्योंकि नहीं तो कंवेर बिल्कुल ज्यादा टाइट हो जाएगा तो पीसी भी जो है उसे पास नहीं होता है फिर दूसरा हमारा आगया वाई डिरेक्शन में यह आ रहा है एक सो वन वन शिक्स टू सेवन तो हम यहां वाई भी मेंशन कर लेंगे 116 टू एड जो है कि हमारा यह एक्च्वल है लेकिन इसमें थोड़ा से ट 16.35 तक भी देना पड़े नहीं तो ज्यादा टाइट हो जाएगा तो कंवेर जो है वह पीसी भी को नो बैंड कर देगा इस तरह से तो हमें वह एर्जेस्ट कर लेना हलका से टॉलेंस लेक चलना अब जो जैट डारेक्शन होता है जैट कैसे निकालेंगे जैट एक्चुली 1.03 आ रहा है तो यहां पर हम एक्चुल जो आ रहा है वो लिक लेंगे 1.03 और इसको भी टॉल्रेंस देंगे 1.1 तक देना पड़ेगा और यह सी कंवेर बेल्ट के एकोडिंग जो है ने जो हमारा सपोटर होता है जो पीसीवी पीसीवी टेवल होता है मान चलो कि यह देंगे ना तो हमारा जो सब्सक्राइब जो इसको पीसीवी को पकड़ता है वह उतना ही दबाएगा उससे ज्यादा नहीं है अगर आप कम दबाओगे इसकर थिकनेस कम रखोगे यह पीसीवी इसके अंदर ही लेगा इसे तो हमें एक्चुल रखना है और वहां पे तो देखेंगे उसके बाद हम और इजीन पर जाके एक्स को फिल करेंगे और कंवेयर पर जाके जैट को फिल करेंगे तो मुझे लग रहा है कि आपको डायूट क्लियर हो चुका होगा कि कि परस्ट टाइम पिसली को कैसे मेजर्मेंट करेंगा अब इसमें पिसली कितना भी बढ़ा हो सकता है तो एक्स भी हो सकता है अब प्रोग्रामिंग बिल्कुल सेम रहेगी उसमें कोई चेंजेस नहीं है थैंकियो फूर वाचिंग इस वीडियो